अस्सलाम वालेकुम, saba cuisine में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं Oreo Custard Cake. इसके लिए हमें चाहिए होगा ये ओरियो, ये ऐसे दस का ओरियो दो लेंगे। सबसे पहले ऐसे इसको कट कर लेते हैं। करना ये है, इसको ऐसे बीच से खोल करके इसका जो ये बीच वाला पार्ट है क्रीम का, इसे निकाल लेंगे। ये देखिए, ये ओरियो को छोटे टुकड़ों में तोड़ लिए हैं। अब इसे मिक्सी में चला लेते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम लोग इसमें डालते हैं ये आधा कप मैदा, ये तेल, तेल करीब चार चम्मच होगा। ये पिसी हुई चीनी है करीब तीन चम्मच। और अब इसमें डालेंगे ये ओरियो बिस्किट का पाउडर। और अब इसमें हम लोग धीरे धीरे ये दूध डालेंगे। ये नॉर्मल दूध है, ठंडा। और इसके साथ हम लोग इसमें डालेंगे ये एसेंस, पाँच से छः बूंद एसेंस डालेंगे। और अब इसमें डालेंगे ये Baking powder, आधा चम्मच से कम। और इसमें इसको मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, ये अच्छे से मिक्स हो गया है। और चलिए अब इसे हम लोग बेक कर लेते हैं। चलिए सबसे पहले इसमें हम लोग ये तेल डाल देते हैं। अच्छे से चारों तरफ से इसमें तेल लगा लेंगे। अब इसमें हम लोग ये केक डाल देते हैं, बैटर को अच्छे से।
अच्छे से सेट कर लेते हैं। चलिए इसे बेक करेंगे। बेक करने से पहले ओवन को प्री हीट कर लेना है दस मिनट के लिए, फिर इसे डालेंगे। चलिए अब हम लोग कस्टर्ड बना लेते हैं, जिसके लिए चाहिए ये आधा कप दूध, एक चम्मच Custurd powder डालेंगे और जो ये हम लोग ओरियो में से क्रीम निकाले थे वो सारे इसमें डाल देंगे। और भी ये देखिए ये कस्टर्ड बन गया है, इसे ठंडा कर लेंगे। ये देखिए ये केक बेक हो गया है। इसे दो सौ डिग्री पे बीस मिनट के लिए बेक किए थे। अब चलिए इसे हम लोग डेकोरेट कर लेते हैं। तो सबसे पहले इसमें हम लोग डालेंगे ये कस्टर्ड। ये देखिए ये अच्छे से हो गया ऊपर से। अब इसके बाद हम लोग ये कुछ ओरियो बिस्किट बचा लिए थे, इसे छोटे पीसेस में काट के लगा देंगे। तो ये देखिए बन के तैयार है Oreo Custard Cake. अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा। Thank you.